Hello everyone, this is 100 day challenge for 100 tricks and today is day number 13। तो यहाँ पे Trick No.13 मैं आपके लिए लेके आया हूँ। अब ये D-Block के एलिमेंट से क्वेश्चंस बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। पी ब्लॉक और D-Block दोनों पढ़ के ही जाइएगा। तो उसमें से एक क्वेश्चन ये भी आता है कि कंपाउंड्स के कलर बताओ, ठीक है। आयंस दिया होगा या कंपाउंड दिए होंगे, उनके कलर्स आपको बताने हैं। तो कलर्स हम कैसे 20 सेकंड में बता सकते हैं, उस चीज़ को हम लोग इस पूरे वीडियो में देखने वाले हैं। अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले ये चीज़ आपको मैं समझा दूं कि कलर क्यों फॉर्म करते हैं D-Block के Elements, ठीक है। तो रीज़न उसका है, रीज़न ये है डी डी स्प्लिटिंग। तो डी ऑर्बिटल्स जो होता है वो स्प्लिट होता है। शायद आपने पढ़ा होगा क्रिस्टल फील्ड थियरी करके एक थियरी है, उसमें यह बताया जाता है कि ये स्प्लिटिंग होती है ऑक्टाहेड्रल एंड टेट्राहेड्रल के हिसाब से। वो चीज़ मैं आपको यहाँ नहीं बताने वाला हूँ, यहाँ सिर्फ याद रखिए डी डी स्प्लिटिंग होती है। स्प्लिटिंग के टाइम पे ऐसा सोचिए कि ये ग्राउंड स्टेट जो हमारा था, जिसको हम बोल रहे हैं टी टू जी, और ये था आपका ई जी, ठीक है। तो सोचिए कि ये जो ग्राउंड स्टेट है, यहाँ पे एक अनपेड इलेक्ट्रॉन है। इस अनपेड इलेक्ट्रॉन को आपने बाहर से एनर्जी दी है, तो ये बाहर से एनर्जी जो है वो कंज्यूम करेगा और वो एनर्जी कंज्यूम करके एक्साइटेड स्टेट में पहुंच जाएगा, ठीक है। अब जब ये कोई एक्साइटेड स्टेट में पहुंचेगा तो क्या हो सकता है, याद रखिएगा, एक्साइटेड स्टेट में पहुंचने के बाद उनका एक टाइम पीरियड होता है, वहाँ पे वो लोग शायद 5 या 6 सेकंड के अंदर वो अपना कलर, मतलब वो एनर्जी को रिलीज़ कर देंगे। अब जब वो एनर्जी रिलीज़ करेंगे तो वो कौन से फॉर्म में एनर्जी को रिलीज़ करेंगे, दैट इज़ कलर। ये चीज़ आपको पता होगी कि कभी भी कोई भी चीज़ एनर्जी एब्जॉर्ब करता है तो उसको एक टाइम पे एनर्जी रिलीज़ करना पड़ता है। एक एग्जांपल मैं बताता हूँ, आयरन। आपने लोखंड देखा होगा, आयरन, आयरन को जब हीट किया जाता है तो रेड कलर में बन जाता है, रेड और ब्राउनिश कलर में बन जाता है, ठीक है। अब जो ये कलर है, आपको ये चीज़ पता होगा कि ये जो लुहार होते हैं, जो शेप देते हैं आयरन को, वो ये करते हैं। तो रेड कलर में बना, उसको थोड़ी देर के लिए आप रख दीजिए, नॉर्मल स्टेट में आ जाएगा। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि आयरन के अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हैं। ये अनपेड इलेक्ट्रॉन 4 अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हैं, और 4 अनपेड इलेक्ट्रॉन्स जब एक्साइटेड स्टेट में जाते हैं तो एनर्जी को वहाँ रिलीज़ करते हैं, तो वो रेड कलर आपको दिखता है, ठीक है। और जैसे ही वो नॉर्मल अपने ग्राउंड स्टेट में आते हैं, वो कलर जो है गायब हो जाता है। तो ये रीज़न है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कलर्स का। तो आपको कोई पूछता है सी एस ओ फोर का कलर बताइए, तो आप बता सकते हो क्या? F E C L three का कलर बताइए, बता सकते हो क्या? हाँ बता सकते हैं, अगर आपको कॉपर का कलर पता है और एफ ई के आयन का कलर पता है तो, ठीक है। तो वही चीज़ हम वीडियो में देखने वाले हैं। यहाँ पे ध्यान रखिए, सी आर प्लस थ्री और एफ ई प्लस टू का कलर होता है ग्रीन, ऐसे ही सी यू प्लस टू का कलर होता है blue. F E plus three का दो फॉर्म है, प्लीज़ यहाँ पे याद रखिएगा, competitive exam point of view important है। क्या? F E C L three, F E C L three बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में पूछा गया। F E C L three से क्वेश्चन आते हैं। F E C L three का कलर कौन सा है? नॉर्मली एफ ई प्लस थ्री जो होता है वो हमेशा ब्राउन कलर में मिलता है कोई भी कंपाउंड में, पर एक ही ऐसा कंपाउंड है जिसका नाम है F E C L three, वो येलो कलर में मिलता है। तो ये तो आपको याद हो जाएगा, F E plus three brown होता है, पर नॉर्मली एक ही F E F E C L three में हमें येलो कलर में मिलता है, तो ये आपको याद रखना है। And M N plus two जो है वो आपको पिंक कलर में मिलेगा। तो ये थे कुछ कलर कोड्स जो हमें याद रखने होते हैं पर एग्जाम्स में नहीं याद आते हैं, ये ज़्यादा करके कलरिंग पूछे जाते हैं। अब ये आप ऐसा सोचते हो कि हम एक बार देख लें और दो महीने बाद मुझे एग्ज़ाम में याद आ जाए, तो पॉसिबल नहीं है। उसके लिए हमें कुछ तरीके से याद करना पड़ेगा इसको। वो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, ध्यान से सुनिएगा। अब कैसे याद रखना है? ग्रीन कलर का क्रो, ग्रीन क्रो याद रखिएगा, ग्रीन क्रो फंसा। कैसे याद रखना है आपको? ग्रीन क्रो फंसा, ठीक है। कहाँ फंसा? ब्लू कप में, ठीक है। तो कैसे हमने याद किया? ग्रीन क्रो फंसा ब्लू कप में। क्यों फंसा? पिंक मैंगो को लेने गया था, पिंक कलर का मैंगो जो था उसको लेने गया था ये। तो तीन स्टोरी आपको याद रखनी है। पहली स्टोरी, ग्रीन कलर क्रो फंसा, कहाँ पे फंसा? ब्लू कप में। क्यों फंसा? पिंक मैंगो लेने गया था, और जब बाहर निकला फिर तीन ब्राउन ब्राउन उसको मैंगो दिखे। समझ में आया? अब इस चीज़ को ऐसे रिलेट करते हैं, ग्रीन कलर क्रो फंसा, तो ऐसे याद रखना है, ग्रीन क्रो फंसा, ठीक है, किसमें? ब्लू कप में, ब्लू कप में पिंक मैंगो को लेने गया था, और फिर ब्राउन ब्राउन, ठीक है, फिर ब्राउन ब्राउन। ध्यान से देखिए, ग्रीन कलर जो है किसका है? सी आर और एफ ए। एफ ए आप ऐसे याद रख सकते हो कि पहला जो था वो दो के लिए है, that is F E plus two. तो F E plus two and C R plus two का कलर क्या होगा आपको डायरेक्टली पता चल जाएगा, ग्रीन कलर। ब्लू कप में सी यू जो है उसका कलर क्या है? ब्लू। एम एन यहाँ पे देखना है, मैंगो मतलब एम एन आप सोचो पिंक कलर का है, और फिर तीन ब्राउन ब्राउन, फिर मतलब आपको सोचना है एफ ई, तीन मतलब प्लस थ्री ब्राउन कलर का होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को हम वापस देख सकते हैं। चार तीन स्टोरी आपको याद रखनी है। कैसे याद रखनी है? पहला स्टोरी क्या है आपका? ग्रीन क्रो फंसा ब्लू कप में। क्यों फंसा? पिंक मैंगो की वजह से फंसा। और जब बाहर निकला तो फिर तीन brown brown. And that was the trick. ऐसे आप इन सारे का कलर याद कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और मैं नीचे याद रखिएगा, मैं नीचे एक दे रहा हूँ लिंक, उस पर आप क्लिक करके मुझे बता सकते हो कि कौन से मुझे और ट्रिक आपके लिए देना चाहिए, क्योंकि आप टॉपिक वहाँ पे बताओगे तो मैं वो चीज़ को आपको अप्लाई करके ट्रिक बना के दे सकता हूँ। Stay safe, stay curious. I'll see you guys tomorrow and share this trick with everyone. Thank you. Thank you so much.